लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और प्रेल आइटन को प्रेस करें क्यों श्राइब बच्चे को देखा हाँ देखा रानी बिटिया को भी और उनकी बच्ची को भी भागत सुन्दर है मैंने पूछा आपने बेटे को देखा कि नहीं उसे तुझ यहीं देख लोगा ना मलिक वो यहां नहीं है अपनी दालिमार क्यों उसका दिमाग खराब हो गया है क्यों नहीं आया मैं नहीं उसे निकाल दिया क्यों उसने एक गलती की गलती कैसी गलती हाँ छोड़ना यार वो मैं खुद भूरना चाहता हूँ चल्ट मेरे घर तुम क्यों आए हो तुरिकलो बाहर गुडिया गुडिया थोड़ दो उसे च्या कर रही हो तो एक वफा कहा दे जा रहे हो से रुक जाओ इस घर में आने कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई निक्लो यहां से निक्यो बाहर वाहर हमारे परिवर की खुश्ची चीने वाले इस निचाति में गर लादे हुए आपको शर्म नहीं पुझे शर्म नहीं है जानते हो उसलिए अपburn तुम्हारी जेल की सजा भले ही खतम हो गई हो लेकिन इस घर की तरफ से तुम्हारी जो सजा है वो अभी खतम नहीं हुई और इस जरह में कभी खतम नहीं होगी कोई बात में मारें से जहां कि जाओ कोई बात नहीं है जाओ पूछने वाले तुम कॉन हो तुम लोगों को दूर रखने के लिए है यह मैंने नाट करके तुमारे बेटे को भगा दिया था अब तुम आ गया हो निकलो यहां से चले जाओ शेरा वर निकल जाओ क्या कहा छोटों को राट करके बाहर निकलवा दिया हाँ पिताजी जिसके वज़से आपने अपनी बड़ी बेटी को घर से बाहर किया वही दो कौड़ी का नोकर हमारे घर पे माली की तरह हूकमत कर रहा था यही यही मुझे अच्छा ने लगा उसी वज़से मैंने उस दें आउनच में वीरो पर जुटा इल्सम लगाया और उसे आपसे अलग कर दिया नहीं मालिक मालर अशेरु मुण से गल्ती हो गए मैंने गल्ती कि चैने नहीं मालिक अपने गल्ती नहीं किया है जेरू गरती तो मैंने किये मालिक, वेरा गाहूं में आना किसी को भी पसंद नहीं ऐसे में गुडिया बेटी को कैसे पसंद आएगा मैं जा रहा हूं मालिक, जा रहा हूं देखे न, बच्पन में कांची दाते वक्त बिना रोने वाली गुडिया बेटी अब कैसे आसो बहार ही, मालिक अब आप गुडिया बेटी पर कभी हाथ नहीं उठाएंगे अगर उठाया तो बिटिया के मन को ठेस पहुंचेगी बिटिया आपने पिताजी का पुरामत पानगा भगवान तुब अपनी मर्जी से आएगा अपनी मर्जी से जाएगा बड़े कलेक्टर है अब मैंने ऐसा क्या कह दिया जो इस तरह से रो रही हो जल्दी से खना लगाओ इस तरह जुझला क्यों रही हो अभी तोड़ी जा रहा हूं शहर में घर मिलने में टैम लगेगा उसके बाद ही जाओंगा अच्छा यह बता गाओं में क्या तकलीफ है जो गाओं छोड़के जाने की बात करना है जेल से चुटके आ रहा है तेरा बेटा मुझे उसकी शकल से नफरत है इसलिए जा रहा हूं क्यों मेरा बेटा क्या कहता है अपना बाप क्यों नहीं कहता बड़े माली के परिवार का बुरा करने वाले को उस नाम से बुलाने वाला मैं कोई पागल नहीं हूं याद करने से भी दिल जलता है उस लड़की ने मुझ मेरे बेटा मेरे जिगर कर तुकड़ा तु कैसा है बेटा तु अच्छा है ना तुझे देखने मेरे आँखें तरस गई तेरे आनिक यिः खबर कर देता त तु मेरे स्टेशन पर आजाती ना हस्ता क्यू है वैने रेलवे स्टेशन कहा था तु जहाँ था वो स्टेशन पर नहीं वहां पे तो मालिक के सिवा और किसको आने से मैना किया वहाँ मेरी हालत देखकर तुम दुख्य हो जाते हैं इसलिए माना क्या था अच्छा मा तुम कैसी हो पाँ मुझे किस बात की कमी है तुम मुझे जिस तरह देखता है वो भी मुझे देखता है उसमें मैं तुझे देखती हूँ एक जलग देखने को मन कर रहा किसके अब बेची की उसमें क्या चल अबने बेटे को देखने के लिए मुझसे क्या पूछता है वो क्या है की वो तुझ पर थोड़ा सा नराज है आभी देखने के वजा है चार दिन के बाद क्योंकि उसमें अगर तुझे कुछ कह दिया तो मैं सहे नहीं सकूगी कोई बात नहीं मा, मैं फिर कभी आके देख लोगा शेरू, मैं तेरा दुख समझती हूँ, अपने बेटे को देखने के लिए दिल तडबता होगा तुह एक काम कर, यहां के बजाए पिछवाडए खिटकी के पास आजा, उसके जाने बिना तुझे तेरे बेटे को दिखा देंगे, हाँ, चल चल क्यों अरे राजा, खुद पर उसके खा रहा है तो नहीं तो कहा था खा ले, खा ले मख्या बेटा, मख्या सर में जुए है राजा, तेरे नाग पर क्या है कुछ भी तो नहीं है क्यों कुछ नहीं है, अभी दिखाती हूँ तो कितना ही मसका लगाल है, मेरा गाउँ छोड़के जाना पक्का है चीक है ठीक है जहले जाना यह देख काना कुछ नहीं है, खाने दे तो रो क्यों रही है कुछ नहीं तू भी मेर साथ चल मैं तेरे बेटेयसा अच्छी देखबाल करूँगा मेरा राजया बेटा तू अच्छी देखबाल करेगा मैं जानती हूं तू अच्छी दिखबाल करेगा यह आएना किसलीए, आपनी खूपसुर्ती देखते वग खना घा कहो लाँ मजजाДаya, पेटा, खाना खाती ही मजजा ना अराम से जाना कह रही थी मैंने तेरे लिए लड़ू बनाए है, यही बट के अराम से खना, अराम से कोई जयल्दी नहीं है, अराम से थौङशा थो बड़ा थो ठीकी है लुघु towards देख लिया ? देख लिया लेटा एक्टम जैसे ही है न अब जा भीटा । जा मालिक गर पे रहेगा ना तोसे मैं बाद में मिलूंगी अब जा जा बेटा क्या है बेटा बहुत बूक लगीं कुछ खाने कुल मिलेगा मैंने क्या कर दिया तुम्हाना हतों का खाना का है, जमाना पीत गया है खिलाती हूँ बेटा, खिलाती हूँ, तु पिछवाड़े आजा, मैं लाती हूँ मैं कितनी बदनसीब हूँ, खाना खाने के लिए भी नहीं खा खाले बेटा, खाले, मुह खौल यह मेरी खूँ पसनी के कबाई का खाना है, उन्हें यह खाने का हक नहीं है इसलिए उस बगवान ने इसके शेकल तुझे दी है चुपो जो मा, चुपो जो सुलिया थेरे बेटे ने क्या कहा कुछ भी हो, मुझे बहुत खुशी हो रही है मा ये तो क्या कह रहा है हाँ मा, क्योंकि ये मुझसे भी ज्यादा बड़े मालिक को अपना समझता है इसलिए तो ऐसा बोल रहा है चलता हूं मा बेटा, भूख लगी ती तभी तक खाना मागा था एक निवाला भी खाये बिना जाएगा कोई बात नहीं मा फिर कभी खा लोगा शेरू रूख जा तुम बाप बेटे दोनों ने मेरे लिए चल्म लिया है छोटू खलती ने करने पर भी मैंने तुझे सजा दी है इसे लिए तुझे माफी मांग ने आया हूं यह क्या बड़े मालिक आप मुझे माफी मांग रहे है बेवज़ा मुझे मानने का हक आपको है उससे ज्यादा हक उसे है छोटू तो अपने पिता से माफी मांग रहे जब मैं उन्हें अपना पिता ही नहीं मानता तो माफी मांगना सवाल का उटता है वो ना सिर्फ तेरा पिता है भलकि मेरी जान है शेरू मेरी बात सुन शेरू भाया गुडिया को दो ना शेरू बच्चे को दे दे बच्चे को देदे, बच्चे को दे, कान छिदने- कान छिदाने न से दर्थ होगा तु क्या? कभी इशे कान छिदने नइ पयरने से भी गड़िया बीटी सुन्दर लगेगी शेदने से दर्थ होगा इसे, तो प्रेसिंग उयर्टॉस पिना लेते है शेरू चाचा, गुडिया को दो अरे मुझे दो ना देखो, गुडिया को कोई दर नहीं होगा, मैं वादा कती हूँ वादा? पक्का वादा समाल का गुडिया बेल गई रो नहीं बेटी पेचारी गुडिया यतना डरता है दर गया, दर गया साथ मिलके गुडिया बेटी को रुलाने वाले हैं नहीं देखूंगा शेरू अरे गुडिया कैसे ऐसे ये देख अरे गुडिया बहुत सुंदर लग रहे ये इस पीशी बात के लिए समीन आसमाले किया तो क्या करो बिजारी बची जो है अरे बड़े मालिक आगा जल्दी करो नमस्कार, सब लोग बेची बेची शेरू, तू क्यों खड़ाया, बैठना नहीं मालिक अरे कहा ना बैठ जा आप खा लिजे, मैं घट जाके बात में खा लूगा अरे मैं भी खा रहा हूँ ना खा बैठ जा बैठ जा क्यों, क्या हुआ सब खड़े क्यों हो गए यह आपका दोस्त है वो तो ठीक है पर इसकी बराबरी में बैठ कर खाना खाना हमें कुछ ठीक नहीं लग रहा बड़े मालिक अच्छा यह बात है, शेरू, उठ इसलिए तो मैंने तभी माना क्या था ना मालिक ठीक है उठना अभी क्यों खड़े है, बैठिये सब बैठिये परोसो, खाईए सब लोग खाईए यह शेरू, चल यह क्या बड़े मालिक, आप खाना खाय बगर जा रहे है आप सबके लिए जात कीमती हो सकती है लेकिन मेरा लिए यह कीमती है, चल यह फोटो अच्छा है, अच्छा नहीं है यह अच्छा नहीं है तो यह अच्छा नहीं है देखे बिना ही बोल रहा है देखे बोलता हूं अच्छा नहीं है ये तो अच्छा है न अच्छा नहीं ये क्या डेखें भी न अच्छा नहीं भोल रहे हैं अच्छा नहीं है हाँ पैचें नहीं चुरौण क लिए ठेश beide पितेजी मुझे शादी करनी अट करना हैंam आप अपनी बेटी की कभी शादी ने कराएंगे दीदी हम जा रहे इतनी जल्दी भी क्या है और चार दिन रुख सकते हो ना हम मापर बोच कैसे बने दीदी यह तो आपका और जीजाजी का बड़पन है जो हमें अपना समझ रहे हम दू अनातों को अपने बजपन से पाला यह कम है अरे छोड़ो ना खाना खाये तुम लोगोंने हां बहुत खाया अच्छा तो फिर चाओ चलता हो दीदी चलते है चलत मालिक तो यही मजाग कर रहे थे हमारे यहां रुपे सेवर वगेरा बोरी में भरकर लेजाया करते हैं इसलिए मजाग कर रहे थे अगली बार आएंगे तो मैं आपको एक बक्सा खरीद दूँगा चलता हो ची अच्छा है चलता है जाओ मालिक आप बुरा ना माने तो एक छोटी सी बात कहूं चोटी बात क्यों बड़ी बात कह न किसने माना किया आप बाप बेटी एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते है इसलिए फोटो देगी भिना हिमाना कर रहे पर माल किन रानी बिट्या की शादी करवाना चाहती है ना मा यह सरा देना बंद कर माना कि अनात होने की वज़े से माल के नहीं उन्हें पाला पोसा है इसमें उनकी गलती क्या है गलती की बात मत कर अगर ऐसा करना पड़ा तो मेरी बेटी के लिए बड़े खर सरिष्टा लाओंगा आ हमारी जायदा दोनों बेटियों के लिए उसमें से आदी जायदा को बड़ा खुदतर समझता है साथ जी महरत का समय हो रहा है वर को बुलाई यह अपके होने वाले दामाद को लिए वह मेरा दामाद कहां से हुआ तुभी ने तो एलक्षन किया है एलक्षन नहीं मालिक सलक्षन ते शादी नहीं हो सकती तू पागलों की तरह बात क्यों कर रह है अरे मेरी जान मैं तुझे धोका क्यों दूगा मैं तो सिर्फ जाइदात के लिए उसे शादी कर रहा हूं पगली सच मेरा प्यार तो तुह ही है अरे पापे बदमाश तो इतना बुरा आदमी है वो वो क्या है के दिदी मुझे दिदी बद बुला तू मेरी बेटी से इसलिए शादी कर रहा था कि ज्यादात पा सके तेरे कभी भला नहीं होगा कभी नहीं यह सब तेरी वज़े से हुआ है दिदी की गालें सुना रहे है इसे शुब दिन में निकल जा बहा है यह शुब दिन ही है शादी होने से पहले तेरा पर्दा फाश हो गया यह वाके शुब दिन है दिदी मुझे माव कर दो जवानी के अंध्य बन में उस लड़की के चक्कर में पढ़ गया था वह यहां सब के सामने कोई हंगा मना कर बै मेरे पती जानगे तो तुझे माट आलेंगे मैं कोई नो कोई बहाना करकी यह शादी रोख दूगी हट दीदी नहीं मेरे सब दो गुसाच होने से पहले चूट-चूट मत करो मरते दम तक तक तुम्हारी बेटी के साथ कोई अन्याई नहीं करूगा तुम्हारा सर की कसर च अच्छा मेरे करे मत अच्छा माट आलोगा मैं तुझे तुम्हें क्या समझती है तुझे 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 तुप इस यह मुहरत निकल गया तो च्छे मेने तक और कोई मुहरत नहीं है खड़े-खड़े क्या देख रहे हो आगे दुले को ले आओ जा अच्छा सुनिया यह कहा जा रहे है अभी भी हो अभी हो आओ अभी दुला कहीं दिखाई नहीं दे रहा है थिखाई नहीं तुझे रहा है तो कहा जाएगा तुम्हें ठीक से देखा नहीं तो आज इस घर में एक एक करके सब गुम हो रहे है गोविन मालिक तुम जाके लेक्षमी और शेर को ढूबाएटि यह जाएगा प्रिक्र मस्त पर बेटी मा आ जाएगे मा कहा गई पिता जी आ जाएगे बेटी ए चंदो तुम जल्दी जाके लक्ष्ण को बुला राए नमस्का बैस्का पिता जी रुको पंडित मा के बिना हे मंगल सूत पहरुआओगे बहा रखो मंत्र पड़कर हो मंत्र पूरे होगे हो गया तो फिर से पढ़ो मालकिन मालकिन यह सब कैसे हुआ किस ने किया हूँ मेरा भाया चाहत्मी नहीं किसी पीता रही है शाधिरों कॉ मेरी बिटी को बचाओ ठीक ठीक है मालकिन ठीक जाओ झाल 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 मैं शादी रोक नहीं सका मलकी मेरे पहुशने से पहले मंगलसूत्र पहना दिया अपने राली बिड्या के गले का मंगलसूत्र अपने आतोसी कैसे उतारता आपी बताई यह मालकी मालकीन मालकीन मालकुम. मालकिं का कुण ओजाँ. माले कर खुनो होजाँ. राईएए राउग पलाई है लुक्ष्मी राईए छुष्मी अरुख्मी बत रे शरूँ क्या हूँ आप पाई लेक्ष्मी अरुख्मी बत रे शरूँ बदा म Stretcher तुन्य म पुनी दन्य होगा तुन्य म करें तो करें! तुन्य के बिगाने!! क्या होगा? तुझा दिखाई ना देने की परिशानी में, मालकिन मुझे बुरा भला कहने लगी, तो मुझे गुस्सा आया, और उन्हें धक्का दे दिया, वो जहाके उस खंबे से ठक रहीं, और सर पटने से, वो मर गई नहीं, तुने नहीं मारा है, सक्षिक बता क्या हुआ मैंने कहा रहा, मैंने अपने हाथों से इने बारा है, मैंने अपनी मालकिन को अपने ही आथों से बारा है, मालकिन को मारा है रक्ष्मी में तुन मालकिन को नहीं बार सकता, मैं जान दियों तुन नहीं बार सकता तेरे मन में मेरे लिए प्यार और अपन है ना ये आप क्या कह रहे हैं तू चाहता है ना मेरा हमेशा भला हो आप सौ साल सलामत रहें यही मेरी दुआ है तो तुझे मेरी कसम अखिकत ने क्या हुआ बता मुझे मेरा रस्ता रुनाश होजा है तुझे की मालिक आपको मुझे कितना प्याहर है ये मैं जानता हूँ लेकिन जो मैं कहने वाला हूँ वो किसी को नहीं बताएंगे इसका आप मुझे वचन देंगे तो ही मैं आपको बताऊंगा मेरे पहुचने से पहले ही बिटिया के गले में मंगल सुत्र पहना दिया मैं बिटिया का सुआख कैसे हो जारता बोली अगर ऐसा कुछ हो जाता तो क्या मैं सैसकता था इसलिए वो इल्जाम मैंने अपने सर ले लिया दामाजी से अंचाने में ऐसा हुआ होगा वो जरूर बदल जाएंगे हमारी बिटिया की बड़े प्यार से देख बाल करेंगे इसका मुझे विश्वास हमाली धया करके ये बात किसी को मत बताएगा दामाजी से भी मत पोच्छना कभी गलती से भी रानी बिटिया ही जान गई तो वो दामाजी से नफ्रत करके अलग हो जाएंगी अगर ऐसा हुआ तो आप मेरा मरा मुझ देखेंगे तहां मैं माल जाओंगा करका आप मेरी बेटी की भलाई के बारे में सुचता तुने अपनी मां और बेटी के बारे में नहीं सुचता कि मुझे उंकी क्या चंता है माली हाभ है ना कि झाल झाल